नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि अगर आपने नामांतरण, बंटवारा या सीमांकन के लिए आवेदन किया है तो वो आवेदन अभी कहाँ तक पहुँचा या जो आदेश आपने किया था वो आदेश आपका कब तक आएगा, इस वीडियो में हम पूरी जानकारी जानने वाले हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर भूमि विवाद की जानकारी, सब कुछ इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। अगर इससे पहले आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को लाल वाले बटन को दबाकर SUBSCRIBE जरूर कर लेना और हाँ, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, आपको इसकी जानकारी निकालने के लिए इस टाइप के गूगल पे चले जाना है। आप देख लीजिए अपने स्क्रीन पे, आपको इस टाइप के गूगल पे चले जाना है या आप क्रोम ब्राउज़र को भी ओपन कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है आर सी एम एस, जी दोस्तों, और आपका जो राज्य है आपको सर्च कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर एम पी सर्च कर देता हूँ। तो मैंने जैसे आर सी एम एस सर्च किया तो इसके बाद मेरे सामने यहाँ पर आर सी एम एस का पोर्टल निकल के आ चुका है। तो अब मैं यहाँ पर ये पोर्टल में क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद आप देख सकते हैं ये वेबसाइट थोड़े लोड ले रही है और मैं आपको पूरी डिटेल बताऊंगा कि आप कैसे अपनी जानकारी देख सकते हैं। तो दोस्तों तो दोस्तों देख सकते हैं आप अपनी स्क्रीन पे कि मेरे सामने वेबसाइट कुछ इस तरीके को खुल के आ गई है। तो दोस्तों, आप जिस राज्य से है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपके राज्य की भी बता दूंगा। और आप इस वीडियो की सहायता से सभी राज्य की देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर एमपी लिख के आ रहा है तो आप यहाँ पर यूपी, बिहार, जो भी आपका राज्य है वो आप सिंपली यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको थ्री डॉट दिख रहे होंगे, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे चले आना है और आपको यहाँ पर सिंपली सर्च करना है उपलब्ध सुविधाएं में। तो दोस्तों जैसे ही मैं उपलब्ध सुविधाएं में खुल क्लिक करूँगा तो मेरे सामने बहुत सारे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। तो आपको यहाँ पर नीचे आ जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर भूमि विवाद की जानकारी आपको देखने को मिल रही होगी। तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। आप इसकी सहायता से आपका आपने जो नामांतरण के लिए या आपकी ज़मीन का नाम आप बदलवाना चाहते थे, जिसके नाम से ज़मीन थी और अपने नाम पे करवाना चाहते हैं, वो आपका काम अभी तक हुआ या नहीं, यह भी आप जान पाएंगे। और साथ ही में आप बंटवारा भी अगर आपने कराया है तो आपका जो काम है वो कहाँ तक पहुँचा, इस वीडियो की सहायता से आप जान पाएंगे। और ये सब मैं अपने मोबाइल से ही करके बता रहा हूँ, आप भी अपने मोबाइल से ही जान पाएंगे। और साथ ही आपने अगर सीमांकन का आवेदन किया है तो वो आपका काम कब तक हो जाएगा, यह भी इस वीडियो में हम जानेंगे। अगर दोस्तों आपको सीमांकन का आवेदन करना सीखना है अपने मोबाइल से ही तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं अगली वीडियो इस पर बता बना दूंगा कि आप कैसे सीमांकन का आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे। तो आपको सबसे पहले अपना ज़िला सेलेक्ट कर लेना है। चलिए, जैसे कि मैं यहाँ पर कोई भी ज़िला सेलेक्ट कर लेता हूँ।
जिला सेलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ सब डिवीज़न देखने को मिलेगा। तो मैं यहाँ पर कोई भी डिवीज़न सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप गांव से भी हैं तो गांव से भी आप इस डिटेल को निकाल सकते हैं। इसके बाद मैं अपने यहाँ पर तहसील सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आर आई सर्कल जो आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको पटवारी हल्का सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको ग्राम सेलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पर कोई भी ग्राम सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पर खसरा का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप अलग अलग खसरा ट्राई कर सकते हैं। आपका जो खसरा है आप सेलेक्ट करके देख सकते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर खसरा नंबर डालेंगे अपना और आप जैसे ही देखे में क्लिक करेंगे तो आपकी पूरी जानकारी यहाँ पर निकल के आ जाएगी कि आपका जो भूमि विवाद का या तो आपका नामांतरण था या बंटवारा था या सीमांकन था, वो काम जो है आपका सरकार की तरफ से कहाँ तक पहुँचा और कितने दिनों में आपका सीमांकन या बंटवारा हो जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जाना कि कैसे आप सीमांकन की जो भूमि विवाद की जानकारी है वो निकाल सकते हैं। और साथ ही में अगर आपको अपनी ज़मीन के सीमांकन का आवेदन करना सीखना है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं अगली वीडियो इस पर बना दूंगा कि आप कैसे अपनी ज़मीन का सीमांकन करने के लिए आवेदन सिर्फ अपने मोबाइल से ही कर सकते हैं। और ये सब मैंने मोबाइल से ही किया है। आप मोबाइल से यहाँ पर जैसे देखे में क्लिक करेंगे तो आपके सामने पूरी डिटेल निकल के आ जाएगी। फिलहाल यहाँ पर मेरे सामने कोई इस जो है इस जो खसरा नंबर की कोई भी डिटेल नहीं है, इसलिए निकाल के मैं आपको यहाँ पर नहीं बता रहा हूँ। आप यहाँ पर आराम से क्लिक करेंगे तो आप सभी देख पाएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को जाते जाते SUBSCRIBE जरूर कर लेना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी महत्वपूर्ण वीडियो लाते रहता हूँ। आज की वीडियो में बस इतना ही था। धन्यवाद।